अलजेब्रा ऑन एक्स को देखते हैं। Let x equals to not equals to phi be non empty set, मतलब एक ऐसा सेट जो कि नॉन एम्प्टी सेट हो, उसमें कुछ ना कुछ होना चाहिए। Collection of subset of x, कि जो हमारे पास एक सेट एक्स है उसके जो सब सेट्स हैं उनको जब हम एक सेट में डालते हैं, एक सेट बनाते हैं, उसकी कलेक्शन बनाते हैं, उसे हम ए कहते हैं। तो ए क्या हुआ, अलजेब्रा ऑन एक्स हो गया। ये फॉलोइंग एक्सियम्स को सेटिस्फाई करता है, कौन कौन से हैं? एक है A is closed under complement, A closed हो अंडर कॉम्प्लीमेंट के, ठीक है, E C belongs to A के, और इसी तरह क्लोज्ड हो अंडर फाइनाइट यूनियन सेट के, ठीक है। कॉम्प्लीमेंट और यूनियन दोनों में ये क्या हो, क्लोज्ड हो उसके अंदर, ठीक है। थ्योरम देख लेते हैं और इस थ्योरम का हम डिस्कस कर लेते हैं। इसमें वही बात है कि आपके पास ई क्या है, ये सीक्वेंस है और आप इसी सीक्वेंस को लेके जो है वो साथ में डिस्कस करते हैं। E one, E two, E one से वन से लेकर ये एन तक एक सीक्वेंस है। जब हम इसका कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो वो भी क्या होगा, ए के अंदर क्लोज्ड होगा, ठीक है। जब हम इसका कॉम्प्लीमेंट लेंगे वो भी ए के अंदर क्लोज्ड होगा, लेकिन जब हम इसका यूनियन लेंगे बाय द डेफिनेशन वो भी ए के अंदर क्लोज्ड होगा। लेकिन जब हम डी मॉर्गन्स लॉ इसके ऊपर अप्लाई करेंगे तो यूनियन क्या हो जाएगा, वो इंटरसेक्शन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो आपके पास ये क्या हो जाएगा, union I equal to one to infinity E I जो है वो इंटरसेक्शन में कन्वर्ट हो जाएगा by De Morgan's law. As you know कि हम डी मॉर्गन्स लॉ पहले पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट है आपका सिग, सिग्मा अलजेब्रा, ठीक है। सिग्मा अलजेब्रा ऑन एक्स क्या है कि x as usual not equals to phi है, collection of subset of x, A जो है वो, ठीक है। तो ये क्या है, सिग्मा अलजेब्रा कब होगा, जब ये ये सेट एक्सियम्स को सेटिस्फाई करेगा। वो एक्सियम्स क्या है, ई सीक्वेंस वो बिलोंग करना चाहिए ए को, और ई का कॉम्प्लीमेंट भी ऑब्वियसली बात है ए को बिलोंग करेगा। उसके बाद ई का वन से लेकर एन तक का जो सीक्वेंस है वो भी ए को बिलोंग करेगा, इसका क्लोज भी होगा अंडर काउंटेबल यूनियन के, और उसके अलावा ये कॉम्प्लीमेंट में भी क्या होगा, क्लोज्ड होगा। अंडर यूनियन अंडर कॉम्प्लीमेंट ये दोनों क्या होंगे, आपस में क्लोज्ड होंगे। उसके बाद every algebra is sigma algebra, लेकिन हर सिग्मा अलजेब्रा जो है ना वो अलजेब्रा ऑन एक्स नहीं है, ठीक है। If x is finite, x कब फाइनाइट होगा, जब अलजेब्रा और सिग्मा अलजेब्रा दोनों इक्वल होंगे, जब अलजेब्रा और सिग्मा अलजेब्रा दोनों इक्वल्स होंगे तभी ये दोनों क्या होंगे, आपस में इक्वल्स होंगे, ठीक है। उसके बाद क्या है, एक्स फाइनाइट होगा, अलजेब्रा, वही तमाम बातें जो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। If A is sigma algebra और एन एक्स, जो ए है वो सिग्मा अलजेब्रा ऑन एक्स होगा, और कब होगा, जब फाई और एक्स बिलोंग करेंगे ए को। आपको पता है किसी भी सेट का जब हम कॉम्प्लीमेंट ले सबसेट लेते हैं तो उसमें फाई और एक्स तो इंक्लूड होता है, ठीक है। वो दोनों भी क्या करेंगे, ए को बिलोंग करेंगे, और उनके जो सीक्वेंसेस होंगे आई टू एन वो भी ए को बिलोंग करेंगे। इट मीन्स ई आई जो है वो भी बिलोंग करेगा ए को, और ए और बी, ए और बी वो भी किसको बिलोंग करेंगे, ए को बिलोंग करेंगे।
मेरा गला थोड़ा सा ख़राब है, इसकी वजह से थोड़ी सी वॉइस का इशू होगा, लेकिन परेशान ना हो, आपको क्लियरली समझ आ जाएगी, ठीक है। तो ए और बी जो है वो भी ए और से बिलोंग करने चाहिए ए को। उसके बाद हम फर्दर नीचे स्क्रॉल करते हैं, देखते हैं आपके पास ये एक आ, है लेमा देख लें कि ई आई जो है वो be a sequence in A, we are to have to show, हमने यूनियन को शो करना है, उसमें काउंटेबिलिटी को शो कर रहे हैं कि अगर आपका सीक्वेंस जो है वो काउंटेबल होगा तो इट मीन जब हम उसका यूनियन लेंगे ना वो भी काउंटेबल होगा, क्योंकि जब भी हम काउंटेबल एक्शंस जब भी हम काउंटेबल यूनियन लेते हैं काउंटेबल सेट्स का, तो उसका answer will be in union. इसी तरह अब हम इसे देख लेते हैं काउंटेबिलिटी को कि काउंटेबिलिटी में हमें क्या है कि अगर वो काउंटेबल नहीं है, ठीक है, अगर वो काउंटेबल नहीं है तो फिर क्या होगा, फिर वो फिर भी वो उसमें होगा, लेकिन वो हर दफ़ा जो है वो अलजबरा ऑन एक्स नहीं होगा, ठीक है। नीचे हम चल के देखते हैं intersection of any number of sigma algebra is a sigma algebra. यहाँ पे हमें ये पता चला कि जब भी हम किसी भी सिग्मा जब दो सिग्मा अलजबरा का आपस में इंटरसेक्शन लेते हैं तो वो जब आंसर आता है वो भी सिग्मा अलजबरा ही होता है, ठीक है। ये नीचे सारा वही आपको एक्सप्लेन किया गया है कि कैसे जो है वो सिग्मा अलजबरा के इंटरसेक्शन हम दो को लेते हैं तो उनका आंसर क्या होगा, सेम। ये सिंपल जैसे हम इंटरसेक्शन लेते हैं वैसे ही करना है आपने, इसमें कोई आपका डिफ़िकल्ट टास्क नहीं है, ठीक है। तो अब हम इसमें देखते हैं कि सिंपल वही आपने यूनियन लेना है इनका, उसके बाद डिमॉर्गन्स लॉ का अप्लाई कर देना है। अगर हम कॉम्प्लीमेंट को साथ ले रहे हैं तो आप इसका कॉम्प्लीमेंट ले लेंगे तो यूनियन आपका क्या किस में कन्वर्ट हो जाएगा, इंटरसेक्शन में। तो एक जो है वो intersection A I is a sigma algebra. Union का इंटरसेक्शन कब होता है, जब हम उसके ऊपर डी मॉर्गन्स लॉ अप्लाई करते हैं, ठीक है, ये बात माइंड में रखिएगा। रिमार्क हम देख लेते हैं कि जब यूनियन हम लेते हैं ना दो सिग्मा अलजबरा का, वो कभी भी कंफर्म नहीं होता, हंड्रेड परसेंट नहीं होता कि उसका आंसर उसी सिग्मा अलजबरा में ही है। इंटरसेक्शन का कंफर्म है कि आंसर जो है वो उसका सिग्मा अलजबरा में ही आएगा, लेकिन जब हम दो सिग्मा अलजबरा का यूनियन लेते हैं तो उसका आंसर कंफर्म नहीं है कि वो सिग्मा अलजबरा के अंदर ही आए। इसका आंसर हम यहाँ पे एग्जांपल में देख लेते हैं कि आपके पास एक सेट है ए बी सी डी, जब हमने इन दो इसका कोई भी दो हमने इसकी सबसेट्स ले लिए हैं, उनका जब हम आपस में अब यूनियन लेंगे तो उसका जो आंसर आ रहा है ना उसमें अब आप देखें कि phi X A B A C D B C D और एक्स, ये इनमें आप देखें कि ए और बी जो है वो उस सिग्मा अलजबरा में नहीं है लेकिन उनके यूनियन में मौजूद है। तो ये बात है कि यूनियन का जब हम दो सिग्मा अलजबरा का यूनियन लेते हैं तो आंसर जो है वो सिग्मा अलजबरा में है, ये कंफर्म बात नहीं है, ठीक है। इंटरसेक्शन का कंफर्म है लेकिन यूनियन का कंफर्म नहीं है, ये बात याद रखिएगा। उसके बाद है increasing sequence of set. Increasing sequence of set obvious सी बात है, जब सेट इंक्रीज हो रहा मतलब जो सीक्वेंस है ना वन में N plus one, N plus two, मतलब A one, A two, A three, A four, two N, ठीक है। ये जो है जब हम इसमें प्लस वन प्लस वन करते जाते हैं तो इसमें क्या होता है, ये इंक्रीजिंग सीक्वेंस होता है।
और डिक्रीजिंग सीक्वेंस ऑब्वियस सी बात है माइनस वन होता जाएगा कि अगर आपका एन प्लस वन है तो साथ में माइनस वन हो जाएगा तो प्लस वन और माइनस वन कट जाएंगे तो सिंपल एन बच जाएगा, ठीक है। तो एक बात और याद रखिएगा कि डिक्रीजिंग का जो है वो हम डाउनवर्ड एरो शो करते हैं लाइक दिस, और उसके बाद जो दूसरा है आपका इंक्रीजिंग उसमें हम एरो को ऊपर वाली साइड पे शो करते हैं जैसे कि इधर आपको शो करवाया गया, ठीक है। ओके, अब यहाँ पे देखिए अब इसका इंटरसेक्शन लिया गया है ए एन, ठीक है। उसके बाद डिफाइन करते हैं लिमिट सुप्रीमम से इन्फीमम में क्या होता है कि सुप्रीमम ऑब्वियस सी बात है, सुप्रीमम इन्फीमम हम दोनों जान, हम लोग जानते हैं, इस दोनों टर्म्स के बारे में फेमिलियर हैं, पहले मतलब बातचीत कर चुके हैं हम इनसे। Okay, be an arbitrary sequence of subsets of set X, तो डिफाइन टू न्यू सीक्वेंसेस, हम एक टू न्यू सीक्वेंसेस डिफाइन कर लेंगे, जैसे कि आप एन ले लें या एम करके ले लें, फिर उनके हम इंटरसेक्शन ले लेंगे, ठीक है। इंटरसेक्शन करके हम उन्हें ये देखें लाइक दिस, आप इस तरह उनके इंटरसेक्शन ले लेंगे। इसमें आप देखें कि एन जो है वो ग्रेटर देन इक्वल टू वन है और यहाँ पे देखें ग्रेटर देन इक्वल टू टू है, और इसका आप देखें ऊपर ए वन से शुरू हो रहा है, इधर ए टू से, और फिर नीचे वाले से ए थ्री से शुरू हो रहा है, मतलब एक एक पार्ट जो है वो अंदर से स्किप होता जा रहा है इसमें इंटरसेक्शन में, ठीक है। तो ये आपका क्या है, ये आपका आर्बिट्रेरी सीक्वेंस है लिमिट्स का, इन्फीमम और सुप्रीमम का, ताकि <clears throat> पॉइंट पे ऊपर ये जा सके। उसके बाद है इंफीरियर ऑफ ओरिजिनल सीक्वेंस, उनका आप देख लें ये इसी तरह है, सारा कुछ सेम है कि आप limit A X of the sequence A के को जो डिफाइन करना है न्यू सीक्वेंस में, ठीक है, ये सारा कुछ वही सेम है, एक्स टू टी, ये सारा कुछ सेम है आपका, इसमें कोई डिफ़िकल्ट नहीं है। वही आपने यूनियन को लेके चलना है, इनके आपने यूनियन लेते जाना है, पहले में वन आ रहा है, दूसरे में टू से स्टार्ट हो रहा है, तीसरे में थ्री से स्टार्ट हो रहा है, ये सारा वही सेम आपका कॉन्सेप्ट है, इसमें कोई डिफ़िकल्ट नहीं है आपका, ठीक है। होप सो आपको, अ, समझ आ रही होगी और ये lecture आपके लिए काफ़ी हद तक हेल्पफुल होगा। लेकिन अगर आपको समझ नहीं आ रही या कोई भी पॉइंट आपका स्किप है तो या फिर रह रहा है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट कर लीजिएगा, मैं आपको इंशाल्लाह फ़ौरन रिप्लाई करूँगी, ठीक है। और अब आप यहाँ पे देख लें रिमार्क है आपका कि ए एक्स जो है वो इज़ इन ए होगा, ठीक है। और ये सारा कुछ वही है कि ए बिलोंग करेगा ए के, हर सूरत में आपका जो भी आप ऑपरेशन कर रहे हैं, चाहे वो यूनियन है, चाहे वो आपका इंटरसेक्शन है, चाहे वो आपका कॉम्प्लीमेंट है, कुछ भी है, वो किसे बिलोंग करना चाहिए, ए को बिलोंग करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद स्मॉलेस्ट सिग्मा अलजेब्रा, स्मॉलेस्ट में क्या होता है कि एप्सिलॉन से शो करते हैं, और स्मॉलेस्ट सिग्मा अलजेब्रा में क्या होता है, इंटरसेक्शन जब हम लेते हैं किसी भी चीज़ का, दो सब दो सेट्स का लेते हैं, तो वो सेट्स के अकॉर्डिंग हमारे पास वैल्यू नहीं आती, जो उनमें कॉमन होता है वो आता है, इट मीन्स कम आता है, तो इसे हम क्या कहते हैं, स्मॉलेस्ट सिग्मा अलजेब्रा। रिमार्क आप देख लें कि एप्सिलॉन वन और टू आर्बिटरी कब होगा, जब ये क्या होगा कि सिग्मा एप्सिलॉन वन बिलोंग करेगा सिग्मा एप्सिलॉन टू से, ठीक है। ये जब इस तरह बिलोंग करेगा तो फिर ये क्या होगा आपका ओके, नेक्स्ट हम देख लेते हैं A is in smallest function है, ठीक है, स्मॉलेस्ट सब कलेक्शन है और ये सारा कुछ वही है, बहुत इजी है ये बेटे, काफ़ी आसानी से आप कर लेंगे। पीछे से परिंदों की आवाज़ें आ रही हैं, होप सो आप डिस्टर्ब नहीं हो रहे होंगे क्योंकि ज़ाहिर है, लेकिन आप अंडरस्टैंड करेंगे, उसके लिए सॉरी फॉर दैट। ओके, ये ये वही है सारा कुछ, आप इसे यूनियन और इंटरसेक्शन करते जाएंगे, ठीक है। Epsilon is in arbitrary theorem देख लें, थ्योरम वही एक्स टू वाई बिलोंग करेगा। उसके बाद इन्वर्स का इसमें है, ठीक है, इन्वर्स का इसमें सर अब डिफाइन, पहले यूनियन कॉम्प्लीमेंट और इन चीज़ों को हमने देखा इंटरसेक्शन को, अब इन्वर्स इन्वॉल्व हो गया, ठीक है, इस सिग्मा अलजेब्रा ऑन एक्स, ठीक है। तो अब ये इन्वर्स को डिस्कस करेंगे कि एफ इन्वर्स बी और F epsilon belongs to beta और ये सारा कुछ अब ये हम देखेंगे। और ये भी बहुत आसान है, सारा कुछ वैसे ही है जैसे हम सिंपल सेट्स को करते हैं ना, वन टू थ्री या ए बी सी के सेट्स को, वही काम इधर किया गया है, कोई डिफ़िकल्ट टास्क नहीं है। बस ये इक्वल टू ए कॉम्प्लीमेंट होना चाहिए, किसी भी चीज़ का कॉम्प्लीमेंट इन्वर्स में आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है बस, ठीक है। बाकी सारा बहुत आसान है, इसमें कोई मुश्किल नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, बहुत आसान है ये, बहुत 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 आसान है बच्चों, ठीक है। और उसके बाद आप देख लें collection of subset of Y है और F inverse is a sigma algebra, F inverse epsilon जो है वो सिग्मा, अच्छा यहाँ पे देखिए सिग्मा बाहर है और उधर सिग्मा अंदर है, जैसे हम सिंपल उसमें करते हैं ना, आपके डिमॉर्गन्स लॉ में हो जाता है, यूनियन इंटरसेक्शन में कन्वर्ट हो जाता है, या फिर आपका एसोसिएटिव लॉ होता है, बिल्कुल ये उस चीज़ को इधर फॉलो किया गया है। इसमें आपको उन्हीं को फॉलो करना, क्योंकि मैथ्स के बेसिक्स तो वही है ना, उसी के तमाम रूल्स को अप्लाई किया जाता है। अगर आप मैथ्स में सिंपल भी आप राइट कर देते हैं ना कुछ ना कुछ, तो आपको इंस्ट्रक्टर कुछ ना कुछ मार्क्स ज़रूर दे देगा, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है आपको, बस आप अपने कॉन्सेप्ट्स पे गौर करें। और ये इसी तरह बहुत आसान है बच्चों, आपने बिल्कुल परेशान नहीं होना। ये हाँ ये आपका इजीली हो जाएगा, ये जस्ट रीड आउट करने की देर है, आपको ये बहुत आसानी से समझ आ जाना है। ये लेमा भी आपको देख लें, ई एन वन से इन्फिनिटी पर आर्बिटरी सीक्वेंस कब होगा ये, जब एप्सिलॉन जो है वो डिसजॉइंट सीक्वेंस, यहाँ पे जो मेन पॉइंट है ना वो डिसजॉइंट सीक्वेंस का है, उसको समझना है। डिसजॉइंट का क्या मतलब है, ऐसे दो सीक्वेंस जिनका आपस में कोई कनेक्शन ना हो, जैसे एफ एम और ई एम ले लें, ये दो ऐसे सीक्वेंसेस हैं जिनका आपस में कोई कनेक्शन नहीं है। इनको अगर हम कोई इंटरसेक्शन लेने लगे ना इन दोनों पॉइंट्स का, तो आपका आंसर हमेशा ज़ीरो आए, ठीक है, आपका आंसर हमेशा ज़ीरो आए। डिसजॉइंट का ये मतलब होता है। डिसजॉइंट का जब भी हम इंटरसेक्शन लेते हैं आपका आंसर हमेशा ज़ीरो आता है, क्योंकि उनमें कोई कॉमन पॉइंट नहीं होता, कोई उनके अंदर ऐसी बात नहीं होती जो कि दोनों में सेम हो। तो आपने इस चीज़ को अपने माइंड में रखना है, इस चीज़ को आपने भूलना नहीं है, ठीक है, कि दोनों का क्या है वो आपका आएगा ज़ीरो आएगा, चाहे वो सिंपल सेट्स हों, चाहे वो आपके सीक्वेंसेस हों, कुछ भी हों। एक एफ एम ई एम लिया ना यहाँ पे हमने, हम यहाँ पे कोई और भी ले सकते हैं, आप सिंपल उनको वन से एन तक एक्सपेंड कर दें, फिर उनका इंटरसेक्शन ले लें और इंटरसेक्शन में आप आंसर ज़ीरो कर देंगे, फिर भी आपको इंस्ट्रक्टर कुछ ना कुछ मार्क्स इसमें दे देगा। ठीक है, एफ एम ये सारा कुछ वही है कि इक्वल्स टू ज़ीरो होना चाहिए, ये सारा कुछ सेम है। उसके बाद है set of extended real number. Extended real number क्या होगा? सिंपल आप देखिए रियल नंबर है, set of rational irrational number. Extended का क्या मतलब है कि माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक, जब ये माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक के रियल नंबर्स होते हैं तो उसे हम कहते हैं एक्सटेंडेड रियल नंबर्स, और जब उनको हम सेट बना लेते हैं तो वो आपका क्या बन जाते हैं, set of extended real numbers. Hope so आपको अच्छे से समझ आ गई होगी इसकी। नेक्स्ट है आपका सेट फंक्शन। सेट फंक्शन क्या होता है? एक ऐसा सेट जिसमें हम फंक्शंस को इंक्लूड करते हैं, ठीक है, एक ऐसा सेट जिसमें हम फंक्शंस को इंक्लूड करते हैं। लेट एप्सिलॉन, ठीक है, लेट एप्सिलॉन जो है वो भी arbitrary collection of subsets of a set X. वही बात है कि जिसमें आप फंक्शंस एप्सिलॉन ज़ीरो से लेकर इन्फिनिटी तक आप उन्हें ऐड करते हैं, उन्हें आप कंबाइन करते हैं और एक सेट बनाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, सेट फंक्शन कहते हैं, और ये ज़ीरो से इन्फिनिटी तक होता है। उसके बाद हम कुछ प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं सेट फंक्शन की। इसमें सबसे पहले प्रॉपर्टी आपकी मोनोटोन प्रॉपर्टी। मोनोटोन प्रॉपर्टी आप देख लें, ई वन सबसेट है ई टू का और ये फंक्शन ई वन और बिलोंग करता है फंक्शन ई टू को, लेस देन इक्वल्स टू, ठीक है। फाइनाइटली एडिटिव क्या होता है कि कुछ फाइनाइट सेट होते हैं उनके दरमियान में एडिशंस होते हैं, तो वह फाइनाइटली एडिटिव प्रॉपर्टी होनी चाहिए। उसके बाद काउंटेबली एडिटिव क्या होना चाहिए? काउंटेबली एडिटिव कुछ काउंटेबल सेट्स होते हैं, ठीक है, कुछ काउंटेबल सेट्स होते हैं, जब हम उनका एडिशन करते हैं आपस में तो वो आपके क्या होते हैं, काउंटेबली एडिटिव सेट होते हैं। और ये आप देख लें इसमें इक्वल्स होते हैं। काउंटेबली एडिटिव में ये होता है कि दोनों सेट्स के इक्वल्स होते हैं, तो ये काउंटेबली एडिटिव सेट्स हैं, ये देख लें। और इसमें आप डिसजॉइंट सीक्वेंस भी लेके चलते हैं। उसके बाद फाइनाइटली सब एडिटिव सेट्स क्या होते हैं, फाइनाइट सेट्स सेट फाइनाइट होते हैं और उसके बाद फिर उसमें एडिटिव प्रॉपर्टी होती है, ये लेस देन इक्वल्स टू होते हैं। ये जो फाइनाइटली सब एडिटिव होते हैं ये हमेशा लेस देन इक्वल टू होते हैं, इस बात को अपने माइंड में रखिएगा, भूलिएगा मत। काउंटेबली सब एडिटिव, ये सारी इसकी प्रॉपर्टी हैं, कुछ सब प्रॉपर्टीज़ हैं, ये सारी जो हैं वो फुलफिल करनी चाहिए। ये equals to, less than equal to, ये सिर्फ लेस देन, ये सारी चीज़ें आपने एक दफ़ा माइंड में रख लेनी है। उसके बाद मेजर क्या होता है, let x not equal to phi. Measure theory में एक बात याद रखें कि एक्स कभी भी फाइव के इक्वल नहीं होना चाहिए। सिग्मा अलजेब्रा मेजर कब होगा, जब ये ए बिलोंग करेगा, ए की अप्रोच जो होगी ना ज़ीरो से इन्फिनिटी तक होगी, तो इसे हम क्या कहेंगे, मेजर कहेंगे। इसकी भी कुछ प्रॉपर्टी है कि mu phi equal to zero होना चाहिए, ठीक है, mu phi equals to zero होना चाहिए। और if E I is a disjoint sequence in A, कि ई आई जो है वो डिसजॉइंट सीक्वेंस इन ए होगा तो देन क्या होगा, union E I mu E I, और ये सारी जो है वो इस चीज़ की प्रॉपर्टीज़ को सॉल्व करेंगे। उसके बाद है questions, given an example of a set function which is not measure.
Not measure के लिए क्या होगा, एक्स इक्वल टू आर, मतलब सेट ऑफ रियल नंबर्स को हम इंक्लूड कर देंगे, रैशनल इरेशनल होते हैं डेफिनेटली इसमें। तो म्यू, अच्छा मेजर को म्यू से शो करते हैं, ठीक है। P R zero to infinity divide by zero if epsilon is finite और one if E is infinite is not measure because mu phi equals to zero. और फाइनाइट भी आपका क्या होना चाहिए, वो इस फाई भी क्या होना चाहिए, फाइनाइट होना चाहिए आपका। उसके बाद यही सारा कुछ इसमें प्रॉपर्टीज़ चल रही हैं, वही मेजर, वही यूनियन, वही डिमॉर्गन्स लॉ अप्लाई करके इंटरसेक्शन हो जाता है। उसके बाद ये इसका लेमा देख लें कि A equals to zero infinity is क्या होगा, मेजर होगा on sigma algebra on A. हमने प्रूफ क्या करना है कि वही सारी property, finitely additive property, monotonically property, E one E two belongs to A, ये वाली प्रॉपर्टी, उसके अलावा जो है वो countably sub additive property, finitely sub additive property, वो तमाम प्रॉपर्टीज़ जो हम पीछे पढ़ चुके हैं, हमने वही सारी जो है वो प्रॉपर्टीज़ को प्रूफ करना होता है। और इसके लिए हम कौन सा सीक्वेंस लेते हैं, हम डिसजॉइंट सीक्वेंस लेते हैं। और डिसजॉइंट सीक्वेंस का इंटरसेक्शन हमेशा क्या आता है, वो ज़ीरो आता है। और आपने इस चीज़ को माइंड में रखना है, ठीक है। Mu phi equal to zero आ गया। उसके बाद जब हम इसका यूनियन लेंगे और फिर यही सारा कुछ वही प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो आप देख लें, इनको एक दफ़ा आप देख लेंगे ना आपको बहुत अच्छे से समझ आ जानी है, क्योंकि ये बहुत आसान प्रॉपर्टीज़ हैं और ये बहुत इजीली आपको समझ भी आ जाएंगी। और आगे हम नेक्स्ट, काफ़ी video लंबी हो रही है, but finite measure, finite measure क्या होता है कि ये कब फाइनाइट मेजर होता है, जब mu x less than infinity हो। जब लेस देन इन्फिनिटी हो, इन्फिनिटी का क्या मतलब है, ला महदूद। जब लेस देन इन्फिनिटी होगा तो ऑब्वियस सी बात है ये क्या है, फाइनाइट है। इन ये sigma finite measure, sigma finite measure भी वही है, म्यू ई है। सिग्मा में सीक्वेंसेस आ जाते हैं, ठीक है, म्यू ई आई आ जाएगा, तो ये आपका क्या होना चाहिए, less than infinity, both are same. उसके बाद अगर आप नेक्स्ट देखें, आपके पास एक क्वेश्चन है और ये भी बहुत आसान है, आपको समझ आ जाएगी। Let's see next क्या आता है। ओके, <laughs> ये नेक्स्ट ये आप इजीली कर लेंगे, यस आप कर लेंगे, इसमें कोई ख़ास समझने वाली बात नहीं है। उसके बाद measurable space and measure space क्या होती है, मेजरेबल जो मेजर की जा सके, मेजर स्पेस जो मेजर स्पेस होती है वो, ये दोनों क्या है, sigma algebra on X, mu A measure on A, then ये सारा कुछ फाइनाइट मेजर स्पेस। ये स्पेसेस आप एक दफ़ा देख लीजिएगा। फाइनाइट सेट जो कि काउंटेबल होता है, उसमें लिमिटेड जो है वो नंबर ऑफ सेट्स होते हैं। लेमा देख लेते हैं हम, मेजरेबल स्पेस इज़ यस, और ये सारे बहुत आसान है, इसमें परेशानी की कोई बात नहीं है। ये आप जस्ट एक दफ़ा रीड आउट करेंगे आपको इजीली समझ आ जानी है, क्योंकि मैं इतनी लंबी video करना नहीं चाह रही। म्यू स्टेरिक, स्टेरिक जो है वो आपका आउटर मेजर को शो कर रहा होता है, ठीक है। स्टेरिक जहाँ पे भी आएगा मेजरेबल सेट में तो it means ये क्या है, outer measure P of X को सेट कर रहा है, ठीक है, उसको ये अप्रोच कर रहा है। ये यस, ये यहाँ पे ये भी काफ़ी इतने लंबे क्वेश्चंस को समटाइम्स आते नहीं है, लेकिन इस दफ़ा जो लास्ट टाइम और इस दफ़ा हुआ है ये फाइव फाइव मार्क्स के उन्होंने बहुत लंबे लंबे क्वेश्चंस उठा के दे दिए थे, तो इसलिए ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी थे अंदर, तो मैंने इंक्लूड कर लिए और ये मुझे नोट्स बहुत अच्छे मिल गए। तो मैंने यहाँ से मैंने कहा कि नहीं, यहाँ से वन video में तैयारी करवाना बहुत आसान हो जाएगा मेरे लिए। अच्छा, ये सारा कुछ बहुत आसान है, इसमें कुछ भी डिफ़िकल्ट नहीं है, जस्ट रीड आउट आपने करना है इसे। और अगर किसी को ये नोट्स चाहिए तो वो उससे कांटेक्ट कर सकता है, मेरे व्हाट्सएप के ग्रुप है एक, उसमें आप मुझे मैसेज करें, आपको ये नोट्स सारे अवेलेबल हो जाएंगे। ओके, काफ़ी लंबी video हो रही है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने डिस्कस करनी है, बाकी जो रह गए हैं उसके लिए सॉरी। और होप सो आपके लिए ये काफ़ी हेल्पफुल होगी और काफ़ी आपने सीखा होगा और मेरे गले ने काफ़ी आपको तंग नहीं किया होगा, क्योंकि गला भी ख़राब है, एक इससे शोर भी आ रहा है, लेकिन मैंने कहा नहीं, मैंने रिकॉर्ड करनी है, काफ़ी लोग वेट कर रहे होंगे, तो इसलिए ये तमाम प्रॉपर्टीज़ को आप देख लें। ये प्रॉपर्टीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हें एक दफ़ा आप बहुत गौर से देख लीजिएगा। होप सो आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर कोई बात रह गई हो, कोई बात मिस हो गई हो, आप कमेंट में मैसेज भी कर सकते हैं, वहाँ पे मैं आपको फ़ौरन रिप्लाई करूँगी और आप इजीली जो है वो ये तमाम चीज़ों को समझ पाएंगे। कोशिश यही की है कि वन video में आपको तमाम तमाम अच्छे से समझ आ जाए, लेकिन अगर कोई रह गया उसके लिए again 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 sorry. Comment में आप कोई भी टॉपिक मुझसे पूछ सकते हैं और व्हाट्सएप ग्रुप को भी मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी, आप वहाँ से ज़रूर ज़रूर उसमें ऐड हो ताकि आपको ये हैंड आउट्स मिल सकें, आपको जो भी अंडरस्टैंडिंग चाहिए, कुछ भी चाहिए वो आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट मेरा टारगेट mth645 है, तो होप सो उसके व्यूवर्स भी वेट कर रहे होंगे, तो मैं उसको भी कवर कर लूँगी, ठीक है। Thank you so much for watching, keep me in your precious prayers, take care of yourself and Allah Hafiz. But please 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 subscribe my channel and like the video. Allah Hafiz.